नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं पांच सबसे अच्छी ED की दवा के बारे में। ED मतलब कि इरेक्टाइल डिसफंक्शन। तो उसमें तीन मेन प्रॉब्लम होते हैं। पहला प्रॉब्लम यह है कि इरेक्शन होने में परेशानी होना, दूसरा प्रॉब्लम है इरेक्शन बनाए रखने में प्रॉब्लम होता है, और तीसरा एक प्रॉब्लम यह है कि यौन इच्छा जो है वो कम हो जाना। तो उसके इलाज में कौन सी पांच सबसे अच्छी दवाइयाँ है उसके बारे में हम आज के लेक्चर के अंदर जानेंगे कि ये एक पुरुषों से जुड़ी एक बीमारी है, उनकी यौन समस्या है यहाँ पे हम कह सकते हैं, तो उसकी स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में। तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर, कि यहाँ पे जो आप देख सकते हैं मेडिसिन कोर्स कि जो स्पेशली हमने आपके लिए बनाया है। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पर, या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। तो रीज़न क्या है सबसे पहले कि कौन से रीज़न से ED का प्रॉब्लम हो सकता है। तो पहला रीज़न ये है साइकोलॉजिकल रीज़न होते हैं। सेकंड मेंटल हेल्थ रिलेटेड की प्रॉब्लम होती है कि समझो कि आपकी मेंटल हेल्थ अच्छी नहीं है तो भी ED का प्रॉब्लम हो सकता है। जैसे कि स्ट्रेस में है कोई पर्सन, काफ़ी तनाव है उसकी लाइफ में, फिर स्ट्रेसफुल कंडीशन है, डिप्रेशन का माहौल है, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर स्ट्रेस, डिप्रेशन, एंजाइटी मतलब कि कोई चिंता है आपको, और रिलेशनशिप रिलेटेड प्रॉब्लम है, कम्युनिकेशन अच्छा नहीं है पार्टनर्स के बीच में, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर फिजिकल कॉजेज हम देखें कि फिजिकल कॉजेज में डायबिटीज़ का एक रीज़न बन सकता है कि अगर पेशेंट को डायबिटीज़ है तो आगे जाके उसको ED का प्रॉब्लम हो सकता है। फिर ओबेसिटी का एक रीज़न यहाँ पे है कि ओबेसिटी के कारण ED हो सकता है। स्लीप डिसऑर्डर्स मतलब कि आपकी नींद पूरी नहीं होती, कि जो मिनिमम आठ घंटे की नींद होनी चाहिए पर आपकी नींद पूरी नहीं होती तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। कोलेस्ट्रॉल आपके शरीर में ज़्यादा है, ब्लड प्रेशर ज़्यादा रहता है, या फिर डायबिटिक पेशेंट है। दूसरे कुछ रीजंस देखें तो कोई पर्सन टोबैको यूज़ करता है, अल्कोहल का कंजप्शन करता है, या फिर बहुत ज़्यादा स्मोकिंग करता है, या फिर उनको स्मोकिंग की हैबिट है, तो भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। प्रोस्टेट का कैंसर है, या फिर टेस्टोस्टेरोन की मात्रा शरीर में कम हो गई है, एथेरोस्क्लेरोसिस का प्रॉब्लम है, या फिर पार्किंसंस डिसीज रिलेटेड बीमारियां है, तो भी ये मसला हो सकता है। और दूसरा एक बड़ा रीज़न ये है कि कोई सर्जरी हुई है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के आसपास, या फिर कोई इंजरी हुई है वहाँ पे, तो भी यह प्रॉब्लम हो सकता है, या फिर स्पाइनल कॉर्ड में कोई इंजरी है तो भी ED का प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसका डायग्नोसिस कैसे हो सके कि किस तरह से किसी को पता चले, तो फिजिकल एग्जामिनेशन से पता चल जाता है, सिम्टम बेस पता चल जाता है, मेडिकल हिस्ट्री पर से, ब्लड टेस्ट करके, हार्मोनल ऐसे मतलब कि जो पुरुषों का जो हार्मोन है टेस्टोस्टेरोन, तो वो हार्मोन का टेस्ट करने से भी पता चल सकता है, यूरिन टेस्ट है, अल्ट्रासाउंड है, या फिर साइकोलॉजिकल एग्जामिनेशन से भी इसका डायग्नोसिस हो सकता है। अब हमें जानने हैं पांच सबसे बेस्ट दवाइयाँ। तो पहला ऑप्शन रहता है हर्बल मेडिसिन का, दूसरा एलोपैथिक का ऑप्शन रहता है, तीसरा रहता है इंजेक्शंस का, और फिर सपोजिटरी का भी ऑप्शन रहता है कि जो यूरेथ्रल रहती है, और टेस्टोस्टेरोन थेरापी। तो ये पांच बेस्ट मेडिकेशन के ऑप्शंस रहते हैं ED के लिए। तो शुरुआत करते हैं पहला ऑप्शन जो हर्बल्स में है। तो हर्बल में यहाँ पे जो आप देख रहे हैं शिलाजीत करके जो प्रोडक्ट आती है, तो शिलाजीत जो है वो काफ़ी असरदार साबित होती है ED की समस्या को ट्रीट करने के लिए। किसी भी बहुत सारी कंपनियां उस बहुत सारे ब्रांड जो है वो शिलाजीत को मैन्युफैक्चर करते हैं कि यहाँ पे जो आप डाबर का एक प्रोडक्ट देख सकते हैं, झंडू का भी एक प्रोडक्ट देख सकते हैं। उसी तरह से हिमालय ड्रग कंपनी है वो भी उसके रिलेटेड प्रोडक्ट्स बनाती है, जैसे कि उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन है कॉन्फिडो करके, और गोक्सुरा जो है वो भी पेशेंट यूज़ करता है। तो ये ऑप्शन बन जाते हैं आपके लिए हर्बल्स के। सेकंड जो ऑप्शन है एलोपैथिक दवाइयों के, तो उसमें सिल्डेनाफिल है, या फिर उसके ऑप्शन में टाडालाफिल है कि अगर किसी को सिल्डेनाफिल सूट नहीं होता, उससे कुछ साइड इफेक्ट्स हो जाती है, कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं, तो आपके पास एलोपैथी में दूसरा ऑप्शन रहता है टाडालाफिल का। ये भी सूट नहीं होता, तीसरा ऑप्शन है वार्डेनाफिल और चौथा ऑप्शन है एवानाफिल। तो ये चार सेम कैटेगरी की ड्रग है फार्माकोलॉजी के अंदर, तो ये भी एक ऑप्शन है सेकंड ED के लिए। तीसरा ऑप्शन बनता है इंजेक्शन का। तो इंजेक्शन का जो नाम है वो है एल्प्रोस्टाडिल सेल्फ इंजेक्शन। तो ये जो है वो प्रॉपर एक्सपर्टाइज के साथ जो डायरेक्टली लगाया जाता है, और ये जो है वो मिनिमम एक घंटे का इरेक्शन जो है वो पेशेंट को प्रोवाइड करती है। तो यहाँ पे ये इंजेक्शन आप देख सकते हैं कि प्रॉपर एक्सपर्टीज के साथ ही ये जो है वो लगाने का रहता है। चौथा ऑप्शन है यूरेथ्रल सपोजिटरी। तो मेडिसिन सेम है, अल्प्रोस्टाडिल ही है, पर यहाँ पे डोजेस फॉर्म चेंज होता जाता है कि जो पहले इंजेक्शन था उसके बजाय यहाँ पे जो है वो सपोजिटरी, और ये सपोजिटरी यूरेथ्रल रहेगी, मतलब कि जो यूरेथ्रा का भाग होता है वहाँ पे ये सपोजिटरी को जो है वो इंसर्ट किया जाता है। पांचवा ऑप्शन यहाँ पे है टेस्टोस्टेरोन का, because आगे जो हमने एक रीजन देखा कि जब आपके शरीर के अंदर टेस्टोस्टेरोन की मात्रा कम हो जाती है तो भी यह प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। तो डायग्नोसिस से ये पता चलता है रिपोर्ट से कि अगर टेस्टोस्टेरोन की मात्रा जो है वो शरीर में कम हो गई है तो उस वक्त बाहर से जो है वो टेस्टोस्टेरोन के सप्लीमेंट्स लिए जाते हैं, जैसे कि डायरेक्टली जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो रिप्लेसमेंट थेरापी जो कहा जाता है वो इंजेक्शंस के थ्रू पेशेंट को जो है वो दी जाती है, और ये भी एक काफ़ी इफेक्टिव ट्रीटमेंट मानी जाती है ED की समस्या के लिए। तो ये थी पांच सबसे बेस्ट मेडिकेशन ऑप्शन ED की समस्या के लिए। तो ऐसे ही आपको डिटेल में सीखना है तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर, कि जैसे हम यहाँ पे पांच बेस्ट ED की दवा के बारे में सीखे। ऐसे बहुत सारी दवाइयों के बारे में आप सीख सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर कि जैसे दवाइयों के बेसिक यूज़ हो गए, उनके यूज़, उनके dose, side effect, warning, contraindications को एक साल तक आप सीख सकते हैं कि जैसे ये डिसीजन मेडिसिन रिलेटेड जो कोर्स है उसका STUDY MATERIAL वगैरह है, तो ये ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं 9016312020 पे। तो वहाँ पे हम आपको प्रॉपर गाइड करेंगे कि कैसे आपको ये कोर्स ज्वाइन करना है, या फिर डायरेक्टली PHARMAROCKS मोबाइल एप्लीकेशन को आप डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.